Hey guys, welcome to Friends Route family. Indian Oil में बहुत बड़ी वैकेंसी। हाँ दोस्तों, डेजिग्नेशन है Engineering Assistant और Technical Attendant। आ, और एक बात, आप अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में जो बेल आइकन है राइट में वो वाला ऑल में रखे, ताकि हम जब भी गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब अपलोड करें, वैकेंसी अपलोड करें और नया जॉब का अपडेट ले आएँ, फर्स्ट आपके पास वीडियो का नोटिफिकेशन चला जाएगा। तो फिर चलिए Indian Oil Job के बारे में बात करते हैं। आ, इसका क्वालिफिकेशन चाहिए टेंथ पास और आईटीआई और डिप्लोमा, और एज लिमिट 18 और मिनी मैक्सिमम 26। और एस सी एस टी कास्ट के लिए रिलैक्सेशन है, वो हम पीडीएफ में पूरा रीड करेंगे, डिस्क्राइब करेंगे। और इसके लिए फ़ी लगता है अप्लाई करने के लिए ओनली 100, और एस सी एस टी के लिए तो पूरा मुफ्त में अप्लाई कर सकते हैं भाई। तो फिर और भी बहुत सारे रिलैक्सेशन है, क्या है क्या नहीं, क्या कैसे अप्लाई करेंगे, पूरा कंप्लीट हम डिस्क्रिप्शन आगे देखेंगे। चलिए देखते हैं। आप देख सकते हो Indian Oil, Indian Oil Corporation Limited, और इसका लास्ट डेट है, last date and end time of receipt of online, आप देख सकते हो 15 जनवरी 2021, ठीक है। तो फिर हम उसके बाद चलेंगे एप्लीकेशंस। स्टेट, यहाँ पर स्टेट लिखा हुआ है वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, आसाम, बिहार, झारखंड, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, गुजरात, राजस्थान, ये सारा स्टेट में वैकेंसी है। तो फिर क्या क्या डेजिग्नेशन, कौन सा स्टेट में क्या डेजिग्नेशन है। एग्जाम्पल वेस्ट बंगाल में Engineering Assistant, वेस्ट बंगाल में Engineering Assistant, ऑपरेशन वो ऊपर वाला मैकेनिकल। तो ऐसा कौन सा स्टेट में क्या वैकेंसी है, नंबर ऑफ वैकेंसी भी साइड में लिखा हुआ है। तो आप कंप्लीट इसे डाउनलोड करके मैं डिस्क्राइब डिस्क्रिप्शन में इसका पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, आप वहां पे डाउनलोड करके कंप्लीट डिटेल्स रीड कर सकते हो, ठीक है। तो फिर हम, हम कंप्लीट पीडीएफ को डिस्क्राइब करें तो फिर वन आवर हो जाएगा, तो फिर हम शॉर्टली डिस्क्राइब करके इम्पोर्टेंट थिंग्स समझा देंगे, ठीक है। तो फिर उसके बाद आता है क्वालिफिकेशंस रिक्वायरमेंट, कौन सा डेजिग्नेशन के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। Engineering Assistant जो मैकेनिकल ग्रेड 4 में 3 इयर्स फुल टाइम डिप्लोमा, 3 साल का डिप्लोमा, और 2 years through lateral entry after ITI। <coughs> आप, आप आईटीआई के बाद 2 साल लेटरल एंट्री किए हो डिप्लोमा, तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो फिर मैकेनिकल इंजीनियर और ऑटोमोबाइल इंजीनियर, बट एक कंडीशन है, आपका परसेंटेज मिनिमम 55% है तो ही आप अप्लाई कर सकते हो।
ठीक है। और क्या लिखा हुआ है साइड में, पास मार्क्स फॉर एससी और ST candidates for the post reserve for them for them, okay. तो फिर उसके बाद चलते हैं इंजीनियर, Engineering Assistant इलेक्ट्रिकल, उसी ग्रेड 4 में 3 इयर्स फुल टाइम डिप्लोमा, 3 साल डिप्लोमा चाहिए और 2 year lateral entry after ITI, ITI के बाद 2 साल डिप्लोमा में लैटरल एंट्री किए हो तो भी चलेगा, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, इसी ट्रेड से आप क्वाली-, क्वालिफाई किए हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे भी मिनिमम मार्क 55% मांगा है, ठीक है। आ, उसके बाद आता है Engineering Assistant, okay, 3 years full time diploma, same thing, बस ट्रेड अलग है शायद। आ, electronics and communication engineering, electronics and telecommunication engineering, electronics and radio communication engineering, instrument, instrumentation and control engineering, instrumentation and process control engineering, electronics engineering, okay. 55% यहाँ पे भी कंडीशन मांगा है। उसके बाद आता है Engineering Assistant, ठीक है। तो फिर यहाँ पे भी same thing, 3 years diploma, lateral entry 2 year ITI के बाद। यहाँ पे थोड़ा ट्रेड अलग है, chemical engineering, mechanical engineering, automobile engineering, electrical engineering, electrical electronics engineering, electronics and communication engineering, ठीक है। नीचे भी लिखा हुआ है electronics and telecommunication engineering, electronics and radio communication engineering, आप पढ़ सकते हो। और यहाँ पे भी कंडीशन सेम है, 55% एबव रिजल्ट चाहिए। और ग्रेड 1 में आ गया Technical Attendant 1, यहाँ पे मैट्रिक मतलब 10th पास या फिर ITI from a government recognised institute, आप किसी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से आईटीआई क्वालिफाई किए हो, पास किए हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर 10th पास, मैट्रिक पास के बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Candidate should possess trade certificate और नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट एनटीसी, ओके। उसके बाद आता है आईटीआई। आईटीआई में क्या-क्या ट्रेड और कितने साल का कोर्स, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिशियन 2 साल का कोर्स, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक 2 साल का, सब कुछ 2 साल का है, आप देख सकते हो। लास्ट वाला सिर्फ मैकेनिक्स जो है 1 साल का, ओके। तो फिर ये कोर्स, ये कंडीशन है, आ, क्वालिफिकेशन का, आप डाउनलोड करके पीडीएफ को क्लियर पढ़ सकते हो। उसके बाद आता है पे एंड पर्क्स।
Salary grade for the post of engineering assistant mechanical, engineering assistant electrical, engineering assistant T and I, जो हम यहाँ पे देखे थे, टी एंड आई, आ, ये वाला Engineering Assistant, ओके। तो फिर उनका सैलरी क्या दिया है, आ, उनका सैलरी 25,000 से 1,05,000, ठीक है। उसके बाद आता है salary grade for the post of Technical Attendant 1, जो 10th पास बच्चे लोग थे या आईटीआई पास गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से, उन लोगों का सैलरी है 23,000 से 78,000। Basic pay, DA, HRA, okay, and such other benefits shall be admissible as per the rules of the corporation, ठीक है। कॉर्पोरेशन के रूल के हिसाब से आपका डीए, एचआरए और जो भी बेनिफिट्स अदर अलाउंस है आपको सारा मिलेगा, ठीक है। Cut off date, the cut off date for age qualification etcetera shall be reneged as on 22/12/2020, मतलब दिसंबर 22 में इसका कट ऑफ डेट आएगा। Okay, application fee, application fee, application fee आप देख सकते हो। Candidates belonging to general and OBC categories are required to remit, uh, 100 only. Okay, uh, मतलब जनरल और ओबीसी कैंडिडेट को 100 फी पे करना पड़ेगा। बाकी एससी, एसटी और पीडब्ल्यूबीडी इन लोगों के लिए पेमेंट फ्री, मुफ्त में। ओके, तो फिर आप पूरा, आ, इस पीडीएफ को डाउनलोड करके डिटेल्स पढ़ सकते हो। बस मैं इंपॉर्टेंट थिंग्स डिस्क्राइब कर देता हूँ। आ, उसके बाद आता है <clears throat> आपका एज शायद दिया है, minimum age requirement in 18 years and upper age limit 26 year. मतलब आप 18 साल के, 18 इयर्स के ऊपर आपका एज 18 साल है तो उसके ऊपर ही आप अप्लाई कर सकते हो, और मैक्सिमम एज 26 ईयर है, ठीक है। बट एस सी एस टी के लिए कुछ रिलैक्सेशन है, जिसके रिलैक्सेशन 3 ईयर ज़्यादा है तो आप, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नहीं सॉरी, 5 ईयर, एस सी एस टी के लिए 5 ईयर रिलैक्सेशन और ओबीसी कैटेगरी के लिए 3 ईयर रिलैक्सेशन। मतलब आपका एज 31 है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो यदि आपका कास्ट एस सी और एस टी है, और आप 29 ईयर है तो भी अप्लाई कर सकते हो यदि आपका कास्ट ओबीसी है। जनरल है तो फिर आपका एज मैक्सिमम 26 होना चाहिए, ऊपर हो तो अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो फिर आप इसे कंप्लीट पढ़ सकते हो। हम नीचे चले जाते हैं। सिलेक्शन मेथोलॉजी, सिलेक्शन प्रोसेस इसका क्या है। फर्स्ट आप तो आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट, ठीक है। फिजिकल टेस्ट के बाद Final merit list shall be prepared based on the marks secured in written test, okay, of only those candidates who are concerned FIT and SPPT, ठीक है। और आपका candidates has to secure a minimum of 40% marks in the written test to qualify for SPPT. SPPT आपको क्वालिफाई करना है तो फिर 40% मिनिमम मार्क आपको रखना पड़ेगा, सिक्योर करना पड़ेगा। For S C S T, okay, S C S T और P W B D candidates के लिए मिनिमम रिजल्ट 30% क्वालिफाई करना पड़ेगा, 30% रिजल्ट सिक्योर करना पड़ेगा। After providing 10% relaxation, 10% relaxation के बाद आपको 30% होता है, ठीक है। तो फिर उसके बाद चलते हैं, आ, written test methodology modality. Written test shall be held tentatively, tentatively, on 14 to, अच्छा रिटन टेस्ट इसका फर्स्ट रिटन होगा फरवरी 14 2021 संडे को, ठीक है। और एक बात बता दूं कि टोटल 100 क्वेश्चंस रहेगा, ठीक है, 100 क्वेश्चन रहेगा, उससे आपका 75 question shall be from the concern engineering discipline of diploma level. आपका जो डिप्लोमा के लिए जित-, जितने लोग डिप्लोमा के लिए एग्जाम देंगे, डिप्लोमा के स्टूडेंट्स, उन लोगों के लिए सौ, हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, 70 क्वेश्चन आएगा, 75 क्वेश्चन आएगा डिप्लोमा उनका इंजीनियरिंग से, उनका कोर्स से, बाकी 25 क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग से आएगा, ठीक है। उसमें रहेगा क्या, general English, numerical aptitude and general knowledge etcetera, ठीक है। तो फिर आ, उसके बाद आता है जो आईटीआई या फिर टेंथ, टेंथ क्लास का स्टूडेंट है अब कैंडिडेट्स, उनके लिए क्या आ गया, आ, 100 question, 75 question shall be technical discipline, उनका कोर्स से आएगा 75 क्वेश्चन, बाकी 25 क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड, रीजनिंग और जनरल इंग्लिश, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और जनरल नॉलेज, ठीक है। और आपका ड्यूरेशन रहेगा 90 मिनट्स एग्जाम का, और duration of written test candidate P W B D candidates for post reserve for them shall be 120 minutes. आपका जितने P W B D candidates रहेंगे उनके लिए 120 मिनट्स रहेगा, ओके, उस, ठीक है। और उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट थिंग नहीं है। डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट, जिन लोगों का डिजेबिलिटी कुछ, आ, अंधा या अंधा तो नहीं, मतलब कुछ डिजेबिलिटी है, आ, बॉडी में इफेक्ट है, तो उनका डिजेबिलिटी सर्टिफिकेट है तो फिर उनके लिए कुछ रिलैक्सेशन है, आप इसको पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद पढ़ सकते हो। और आपका सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन भी होगा, उसके बारे में कुछ कंडीशंस लिखा हुआ है, आ, नोट्स। उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन भी आप पढ़ सकते हो, कुछ कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। तो फिर उसके बाद हम चलते हैं <clears throat> हाउ टू अप्लाई, यहाँ पे ऑनलाइन आपका ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे वेबसाइट का लिंक है, मैं डिस्क्रिप्शन भी इसका लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। और एक बार बता दूँ कि इसका लास्ट डेट है फिफ्टींथ जनवरी 2021, ठीक है। उसके बाद भी आपका कोई डाउट आ रहा है, ठीक है, उसके बाद भी यहाँ पे सारा एग्ज़ाम का लिस्ट है, मतलब कौन सा डेट में क्या एग्ज़ाम होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा, पूरा डिटेल्स लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो, ठीक है। और उसके बाद भी आपका कोई डाउट आ रहा है तो फिर ये वेबसाइट में जो नंबर है, मैं सॉरी ये यहाँ पे जो मेल आईडी है, आप ये मेल आईडी में क्वेरी डाल सकते हो, ठीक है। तो फिर धन्यवाद।